पिली के पराठे तो सभी के घर में बनते है पर आज मैं आपके साथ मुली पराठे की सांधा रेसिपिए करूंगी जो बहुत पसंद आएगी तो चलिए बनाते लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैडल को सब्सक्क्राइब करना ना भूले और सा बादर नुसार नमक और उसे हाथों से बहुत अच्छे से मिला दूँगी अब इसको पानी की साहता से इसका एक बहुत ही सॉफ्ट डो त्यार करना है अब इसको रेश्ट होने के लिए रख देती हो इदर मुली को मैंने पद्दुकस कर लिया है और उसका सारा पानी मैंने न अब इदर मैंने दो प्याज को बारिक चॉप कर लिया है एक हरी मिर्च को चॉप कर लिया है आप तीखा नहीं पसंद करते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं परना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें अब एक पैन गरम करूंगे उसमें एड करूंगी दो चमच तेल और अब हाफ टीउ स्पॉन जीरा तो पिंच हिंग के हिंग से जिसको गैस की प्रॉब्लम होती है न वह नहीं बनती है तो इसलिए हिंग जरूर एड करें जब मुली के पराठे बनाए तो इसमें हरी मिर्च अब प्याज डालके अच्छे से उसे दो तिर मिन तक सौटे कर लू से चलाते हुए 3 से 4 मिन तक भूहनूंगी इसाने मिली स्टफिंग तयार हो चुकी है इसे चलाते हुए 2-3 मिट हो चुके हैं अब यहीं पर मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगे बिल्कुल रेडी है स्टफिंग गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है अब यहीं पर मैं धन्यापता एड़ करूंगे और इसे ठड़ना होने के सफिर से मिला लेती हों और इसका एक लोई काट लेती हूं लोई पहतेली पर रखे गोल कर लूंगे रांडसेप देवाजादीद omock週 25 देना है बहुत ही अच्छे से अंगुठे की साइता से इसे कटोरी का सेव देना है क्योंकि आटा जो है लोई हमने बहुत ही सॉफ्ट डो लगाया था जिसके काम बहुत ही आसाने से यह बन जाती है और इसमें सारे स्टॉफिंग को अच्छे से फिल कर दूंगी बहुत ही अच्छे से दबा दबा के सारे stuffing को फिल करना है इसे चारो तरब से दबाते हुए बंद कर दूँगी है इस तरह से चारो तरब से दबाते हुए मैंने बंद कर दिया है अब इसे फिर से गोल कर देती हूँ अच्छे से फिर से गोल कर दूंगी अब आठाची रखके पहले उसे हाथों से प्रेस करूंगी बहुत अच्छे से उसे प्रेस कर दूंगी अब इसको पराठे का सेप दे दूंगी मैं पराठे को शेप और चारो तरफ मुली हर एक ओने में अच्छ से चल से ाभा गरम किया और ने अच्छ से पलट पलट के शेख लुगे इस चारो तरफ से ब्लंब्ट के सेख लिया है जह बहुत ही अच्छ इसे निकाल लेती हूं आग इसे तरह से मैं सारे पराठे को बिल्कुल रेडी है मुली के चटपटे पराथे आप इस तरह से आप बनाए सब को खिलाए खाए आप सब को बहुत पसंद आएगी आप इसे आलू की सबजी हरी चटनी सेवई अचार किजी के साथ भी सब करेंगे यह सब को जब पसंद आएगी उमीद है आपको मेरी यह रे